प्रिजर्चा का उत्तर देंगे। दन्यवाद देने के लिए मैं भी इस चर्चा में शामिल हुआ हूँ। सत्य मारक को पुरस्कृत भी किया गया था। आदेने सभापती जी पिछले दो धाई दिन में इस चर्चा में करीब सत्तर मान्य सांसदों ने अपने विचार रखे हैं। इस चर्चा को सम्रद बनाने के लिए राजपती महोदाया के अभी भाशन को व्यक्षाई करने में आप सभी मान्य सांसदों ने जो योगदान दिया है। इसके लिए मैं आप सब का भी आपहार बेक्ते करना हूँ। आदर्या सभापती जी भारत की आजहादी के इतिहास में हमारी सांसदिये लोकतांतिक यात्रा में बहुत दसकों के बाद देश की जनता ने एक सरकार को तीसरी बार देश की सेवा करने आप हूँ। साथ साल के बाद ये हुआ है कि दस साल के बाद कोई एक सरकार फिर से उसकी बापस हुई है। और मैं जानता हूँ कि भारत के लोकतंत्र की छे दसक के बाद आई हुई घटना असामान ये घटना है। और कुछ लोग जान बुझ करके उससे अपना मुझ फेर करके बैठे रहे। कुछ लोगों को समझ नहीं आया। और जिनको समझ आया उन्होंने होग अल्ला उस दिशा में किया कि ताकि देश की जनता की इस विवेक बुद्धी पर देश की जनता के इस महत्वपुन निर्णे पर कैसे छाया कर दी जाए। कैसे उसको ब्लक आउट किया जाए। इसकी कोशिश हुई। लेकिन मैं पिछले दो दिन से देख रहा हूँ। कि आखिर तक पराजय भी स्विकार हो रहा है और दबे मन से कम मन से विजय भी स्विकार हो रहा है। आजरे सहाती जी कॉंग्रेस के हमारे कुछ साथियों को मरदय से धन्यवात करना चाहता हूँ। क्योंकि नतीज़ आये तब से हमारे एक साथि की तरब से मैं देख रहा था उनकी पार्ट्यून को समर्थन तो नहीं करते थे लिए कि आखेले जिन्दा रहे कर दोर रहते हैं। और मैं कहता हूँ वो जो कहते थे उनके मुझ में गीश सकता हूँ। और यह मैं क्यों कह रहा हूँ। क्योंकि उन्होंने बार बार ढोल पिता था एक तिहाई सरकार। इससे बड़ा सत्य क्या हो सकता है। कि हमारे दस साल हुए है, बीस और बाकी है। एक तिहाई हुआ है, दो तिहाई बाकी है। और इसलिए उनकी इस भविशमानी को लिए मैं उनके मुझ में गीश सकता। आधनिय सभाबती जी, दस वर्सों के अखंड एक निश्ट अभीरत सेवा भाव से की हुए कार्य को देश की जनता ने जी भरकर के समर्थन दिया। देश की जनता ने आशिरवाद दिये है। आधनिय सभाबती जी, इस चुनाव में देश वाद्शों के विवेक बुद्धी पर गर्व होता है। क्योंकि उन्होंने प्रपेजंडा को परास्त कर दिया। देश की जनता ने परफॉर्मस को प्राथ्विक का दिया। भम की राजनीती को देश वाद्शों ने ठुकराया है। और बरोसे की राजनीती पर विजय की महौब लिएका है। सम्मिधान के 75 वे भर्ष में हम प्रवेश कर रहे हैं। इस सदन के लिए भी ये पढ़ाव विशेस हैं क्योंकि इसे भी पचत्तसा हुए है। और इसलिए एक सुखक सहियोग है। आदेने के सभावती जी मेरे जैसे बहुत लोग हैं इस देश के सारवजेनिक जीवन में। जिनके परिवान में कोई गाउं का सरपंज भी नहीं रहा है। गाउं का प्रदान भी नहीं रहा है। राजनीती से कोई सरोकार नहीं रहा है। लेकिन आज अनेक महत्वकूर पदों पर पहुँच करके देश की सेवा करता है। और उसका कारण बाबा साब आमबेड करने जो संभिधान दिया है। इसने हम जैसे लोगों को आउसर मिला है। और मेरे जैसे अनेक लोग है जिनको बाबा साब आमबेड कर द्वारा दिये गए संभिधान के कारण यहां तक आने का आउसर मिला है। और जनका जनार्दन ने उस पर महर लगाई तीसरी बार आने का मोगा में गया। आदरिया सभापती जी संभिधान हमारे लिए यह कोई आर्टिकल्स का कमपाइलेशन मात्र नहीं है। हमारे लिए उसका स्पिरीट भी और उसके शब्द भी बहुत मुल्यवान है। और हमारा मानना है कि किसी भी सरकार के लिए किसी भी सरकार के नीती निधारण में कार्यकलापों में हमारा संभिधान लाइट हाउस का काम करता है। अधिशा दर्शक का काम करता है हमारा मार्दर्शन करता है। आधिए सभापते जी मुझे आथ है। मैंने जब लोकसभा में हमारी सरकार के तरफ से कहा रहा। कि हम 26 नवंबर को संभिधान दिवस के रुपत मनाएगे। तो मैं हरान हूँ जो आज संभिधान की प्रत लेकर के कूदते रहते हैं। दुनिया में लहराते रहते हैं। उन लोगों ने गिरोध किया था 26 जनवरी तो है कि संभिधान दिवस क्यों लाएगे। और आज संभिधान दिवस के माध्यम से देश के स्कूल कॉलेचिज में संभिधान की भावना को संभिधान की रचना में क्या भूमिका रही है। देश के जन्मान में महापुरुसों ने संभिधान के निर्मान में इन कारों से कुछ चीजों को छोड़ने का निर्णे किया। इसके विशे में हमारे स्कूल कॉलेचिज में विस्तार से चर्चा हो, निबंदस परदाएं हो, चर्चा सबाएं हो, एक व्यापक रूप से संभिधान के प्रती, आस्था का भाव जगे और संभिधान के प्रती समझ विक्सित हो। देश वाचियों के लिए आने वाला पूरा कालखन, संभिधान हमारी सबसे बड़ी प्रेणा रहे, इसके लिए हम कोशिश करते रहे हैं। और अब जब 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं तो, हमने इसे एक जन उत्सव के रुप में राश्ट व्यापी सव बनाने कर साइए। और इसे देश के कोने कोने में संभिधान की भावना को संभिधान के पिस्षे जो मकसद है, उसके विशे में भी देश को अवगत कराने का फ्यास है। आदनिय सभाब देजी, देश की जनता ने हमें तीसरी बार जो आउसर दिया है, वो आउसर, विक्सित भारत, आत्म निर्भर भारत, इस यात्रा को मजबूती देने के लिए, इस संकल्प को सिद्धी तक ले जाने के लिए, हमें देश के कोटी कोटी जनों ने आशिरवाद दिये। आदरिया सभाब भी ये चुना दस वर्ष की सिद्धियों पर तो मौर है ही, लेकिन ये चुना भविष्य के संकल्पों के लिए भी देश की जनता ने हमें चुना, क्योंकि देश की जनता का एक मत्र भरोसा हम पर होने के कारण आने वाले सपनों को, संकल्पों को सिद्ध करने के लिए हमें आउसर दिया। आदरिया सभाब भी ये देश भली भाती जानता है। देश ने पिछले दस वर्षों में हमारे देश की अर्थ ववस्ता को दस नंबर से पांच नंबर पर पहुंचाने में सफनता प्राई है। और जैसे जैसे नंबर निकरता की सिद्ध के और पहुंचता है। एक की तरफ पहुंचता है तो चुनवतियां भी बढ़ती है। और कोरोना के कथ्वीन कालखंड के बावजुद। संकर्श की बैश्मिक परिस्थितियों के बावजुद। तनाव के वातावरं के बावजुद। हम अमारे देश की अर्थ बवस्ता को दस नंबर से आज विश्व में पांच नंबर पर पहुताने में जबती हैं। इस बार देश की जनता ने हमें पांच नंबर से तीन नंबर की एकनोमिक पर पहुचाने के लिए चनादेश दिया है और मुझे पक्का विश्वास है कि देश की जनता ने हमें जो जनादेश दिया है हम भारत की अर्थ बवस्ता को विश्व के टॉप तीन में पहुचा के रहेंगे। मैं जानता हूँ आदर नियस रवापती जी यहां कुछ ऐसे विद्वान है जो यह मानते हैं इसमें क्या है यह तो होने ही वाला है यह तो अपने आप तीसे नंबर पर पहुंचने वाली है यह तो अपने आप हो ही जाएगा ऐसे विद्वान है अब यह लोग ऐसे हैं जिनोंने आटो पाइलोट मोर पर सरकार चलाने का या तो रिमोट पाइलोट पर सरकार चलाने का उनको आदी है इसलिए वो कुछ करने धरने में विश्वाद नहीं करते हैं वो कुछ करने धरने में मिश्वाद नहीं करते हैं वो इंतजार करना जानते हैं लेकिन हम परिश्रम में कोई कमी नहीं रखे आने वाले वर्षों में पिछले दस वर्षों में हमने जो किया है उसको गती भी बढ़ाएंगे उसका विस्तार भी बढ़ाएंगे और गहराई भी होगी उन्चाई भी होगी और हम इस संकल्प को पुरा करें आदरिनिय सभापती चुनाओ के दर्मियान में देश वाच्छों को कहता था कि जो दस साल हमने काम किया है हमारे जो सपने और संकल्प है उसके हिसाब से तो यह एपिटाइजर है में कोर्थ तो अभी शुरू होगा आदरिय सभापती ची आने वाले पांच साल मूल सुविधाओं के सेचुरेशन के और हम एक सामान्य नागरी की जो रोजबरा की जिन्दगी की आवशक्ताएं होती हैं एक गरिमा पुर्ण जीवन जीने के लिए जिन व्यवस्ताओं के जिन सुविधाओं के जिस प्रकार के गवर्णन्स की आवशक्ताएं होती हैं हम इन मुलभूत सुविधाओं के सेचुरेशन का यूग के रुपे उसको परिवर्ति करना चाहते हैं आदेनिय सभापती जी आने वाले पांच बर्ष गरीबों के खिलाफ निरनायत लड़ाई के हैं आने वाले पांच बर्ष गरीबी के खिलाफ गरीबों की लड़ाई और मैं मानता हूँ गरीब जब गरीबी के खिलाफ लड़ाई के लिए एक सामर्द के साथ खड़ा हो जाता है तो गरीबों की गरीबी के खिलाफ के लड़ाई सभलता को प्राप्त करती है और इसलिए आने वाले पांच साथ गरीबी के खिलाफ लड़ाई के मिरनायक बर्ष आ है और ये देश गरीबी के खिलाफ लड़ाई में वीज़ेई होकर के रहेगा ये पिछले दस साल के अनुभाव के आधार पर मैं बहुत विस्वाज से कह सकता आधरियत सभापती जी जब देश दूनिया की तीसरी बड़ी एकॉनोमी बनेगा तो इसका लाफ इसका प्रभाव जीवन के हर शेत्र पर परने वाला है विकास के विस्तार के अनेक आउसर उपलब्द होने वाले हैं और इसलिए जब हम दुनिया की तीसरी नंबर की एकॉनोमी बनेगे तब भारत के हर्सकर पर सकारत्मक प्रभाव तो होगा लेकिन वैश्विक परिवेश में अभुत्पुर्व प्रभाव पैदा होने वाला है आदेनिया सभापती जी हमाने वाले कालखन में नए स्टार्ट अफ का नई कंप्रियों का वैश्विक उभार देख रहें और मैं देख रहा हूं कि आने वाए कालखन में हमारे टियर टू टियर थ्री सिटीज भी ग्रोथ एंजीन की भुमिका में देश में बहुत अब्राव हादनी सभापती जी यह सताब दी टेक्नोलोजी डिवन सताब दी और इसलिए हम कई नए शक्तर से नए फुट्प्रिंट्स भी अवश्य रुख से देखेंगे हादनी सभापती जी आने वाले पांट साल में पब्लिक ट्रांस्पोर्ट में बहुत तेजी से बड़लाव आने वाला और इसका लाप भारत के कोटी कोटी जनों को जल्द से जल्द मिले उस दिशा में हम गंभीता से आगे बढ़ना चाहते हैं हादनी सभापती जी खारत की विकास यात्रा में हमारे छोटे शहर चाहे खेल जगत हो चाहे शिक्षा जगत हो चाहे इनोवेशन हो चाहे पेटन की रेजिस्ट्री हो मैं साब देख रहा हूँ कि हमारे छोटे छोटे शहर हजारों भी तादाज में से शहर भारत में एक विकास का नया इतिहाद जड़ने वादे आधिये सवाबती जी मैंने पहले भी कहा है कि भारत के विकास याक्रा में चार प्रमुकस्तम उसका ससक्ति करन उनको आउसर ये बहुत बड़ी ताक्त देजे वाले हैं आधिये सवाबती जी हमारे देश के किसान हमारे देश के गरीब हमारे देश के युवाद और हमारे देश की नारी शक्ति हमने हमारी विकांस यात्रा में हमारा जो फोकस है उसको हमने रिखांकित किया है आधरिये सभापती की यहां भी कई साथियों ने खेती और किसानी को ले करके हरेंग ने विस्तार से अपने विचार रखे हैं और अनेक बाते सकारत्म ग्रुप से भी रखी है मैं किसानों को ले कर सभी सदस्यों को और उनकी भावनाओं का आधर करता हूँ बीते दस वक्त में हमारी खेती हर प्रकार से लाबकारी हो किसान को लाबकारी हो उसकर हमने हमारा धान केंदी किया है और अनेक योजनाओं से उसको हमने ताकत देने का प्रयास किया है चाएं फसल के लिए रण हो लगातार नए बीच पिसानों को उफलब दहो आज की कीमत उचीत हो और फसल घीमा का लाब पहले की सारी मुसीबते दूर करते के किसानों को सर्वता से प्रद्दो ऐसी खिरोगता है जाएं एमस्पी पर खरीत की बात हो हमने पुराने सारे रेकोर्ट तोड़कर के किसानों को लाब पोश्टाया है एक प्रकार से दीजिसे बाजार तक हमने किसानों के लिए हर ग्यवस्ता को बहुत माइक्रो प्लानिंग के साथ मजबूती देने का भरपूर बरसक प्रयास किया है और ग्यवस्ता को हमने चाग चौबंद किया है आदरिये सभापती जी पहले हमारे देश में चोटे किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड लोन पाना करीब करीब नौके बराबर था बहुत मुश्किल था जब कि उनकी संख्या सक्से अधीक आज हमारे नीत्यों के कारण किसान क्रेडिट कार्ड के बिस्तार के कारण आदरिये सभापती की हमने किसानी को एक व्यापक स्वरूप में देखा हैं और उस व्यापक स्वरूप में हमने किसान क्रेडिट कार्ड पश्रूप पालतों को और मचुवारों को किसान क्रेडिट कार्ड का हमने लाप मुहया कराया है आद इसके कार्ड हमारे किसानों का खेटी के काम को उसके विस्तार को भी मजबुती बिए कुछ दिशाने भी हमने काम दिया है आदेंगे सभापती मौंगरिश के कार्ड कान में दस साल में एक मार किसानों की कर्ज माभी की बहुत दोल पिटे गए और एक बढ़ चरकर के बाते बता करके किसानों को गुम्रा कर रहे था पर सक प्रयास किया गया था और साथ हजार करोन की कर्ज माभी उतका इतना हला मचाया इतना हला मचाया था और एक अनुमान था तो उसके लाभार थी सरे देश के तीन करोड किसान थी सामान्य गड़ी छोटे किसान का तो उसमें नामों निशान नहीं था जिसको सबसे जरुरत थी इसकी उनकी योजना में कोई परवान नहीं थी और उन तक कोई लाभ पहुँच भी नहीं पाया था लेकिन आदर्य सभापती जी जब किसान कल्यान हमारी सरकार के रदय में केंडर में हो तो नीदिया कैसी बनती है कल्यान कैसे होता है लाभ कैसे पहुँचता है उसका मैं इस सदन को उदहार देना चाहता हूं आदर्य सभापती जी हमने प्रदान मंत्री किसान संवान योजना चलाई और फिर किसान संवान योजना चाहता है आपको लिए आचरन सही नहीं है दस करोड किसानों को हुआ है इसकी असन सदी आचरन की भर्दना करता हूं और में आप अपने स्थांट पर बैठ जाएं यह आचरन सही नहीं है आधनियत सभापती जी देश देख रहा है चूट ठालाने वालों की सत्य सुनने की ताकत भी नहीं होती जिनका सत्य से मुकामला करना इसके लिए जिनके होसले नहीं है वो बैठ करके इतनी चर्चा के बार उन्होंने उठाय हुए सवालों के जवाब भी सुनने की हिम्मत नहीं है इन्होंने ये अपर हाउस को अपमानित कर रहे हैं इस अपर हाउस की महाल परंपरा को अपमानित कर रहे हैं आदरियत सभापती जी देश की जनता ने हर प्रकार जो उनको इतना पराजीत कर दिया है कि अब उनके पास गली महले में चीखने के सिवाई कुछ बचा नहीं है कि मारे अबादी ओहला और मादान छोड़के भाग जाना यहीं उनके नसीब में लिखा हुआ कि मानिये सदेशनगन अत्यंत दर्दनाक पीड़ा दाएक ऐ मर्या दित आचलों से देखकर महूं साशन तीसरे निरंतर लगातार का अलमी है छे दर्शक के बाद मैंने चर्चा की और मैंने अनुरोद किया कि पर्तिपक्ष के नेता को बिना बे रोग टोग बोलने का सुवसर दिया आज वो सदन छोड़ कर नहीं गए हैं मर्यादा छोड़ कर गए हैं आज उन्होंने मुझे पीट नहीं दिखाई है भारत के सुविधान को पीट दिखाई है आज उन्होंने मेरा अनादर और आपका अनादर नहीं किया है उस सफ़त का अनादर किया है तो सुविधान के तैफली है भारत के सुविधान की इस से बड़ी अपमानित बात नहीं हो सकता है ऐसा कैसे हो सकता है हाउस अफ एल्डर्स दियपर हाउस हमें देश का माद दुर्शन करना है मैं उनके आच्रन की बरसना करता हूँ देश के एक सो चालिस क्रोड लोग इसे हाथ होंगे सदन का मत्रव है सत्ता पक्ष की बात सुनो जब आपने अपनी पूरी बात कह दी मानिये सदशेगन आप सब जानते हैं कल देर रात तक चर्चा रखी गई हर सदशेगो मुका जिया गया इस अपसर है जहां भारत के सम्मिधान को चुटे लिए उन्होंने भारत के सम्मिधान की भाना को आहद किया है उन्होंने जो शपत ली थी उसकी भी अबान में किया हूँ कि भारत के सुविधान का इतना बड़ा अपमान इतना बड़ा मजाक भारत का सुविधान हाद में रखने की किताब नहीं है जीने की किताब है मैं आशा करता हूँ कि वो आत्म चिंतन करेंगे मंतन करेंगे अपने दिल को टटो लेंगे और करते भी पराएंगे मानने प्रधान मंत्री जी आदेनिया सभापती जी आपकी वेदना मैं समझ सकता हूँ 140 करोर देश वास्यों ने जो निन्न दिया है जो जनादेश दिया है इसे ये पचा नहीं पा रहे है और कल उनकी सारी हरकत है फेल हो गई तो आज उनका वो लड़ाई लड़ने का भी होसला नहीं था और इसलिए उम्मेदान छोड़ करके भाग दे आदेनिया सभापती जी मैं तो करतव्य से बंदा हुआ हूँ और नहीं मैं हाँ कोई डिबेट में स्कोर करने के लिए आया मैं तो देश का सेवक हूँ देश की जनता को मेरे पल पल का हिसाब देना मैं उसे अपना करतव मानता हूँ आदेनिया सभापती जी बैस्वीक परिस्थितियां ऐसी पैदा हुई कि फर्टिलाइजर के लिए बहुत बड़ा संकट पैदा हुआ हमने देश के किसान को मुसिबत पर नहीं आ रहे दिया और हमने करीब करीब बारा लाग करोड रुपिया फर्टिलाइजर में सबसीड़ी है और जो भारत के आजादी के इतियास में सर्वाथित है और उसी का प्रणाब है कि हमारे किसान को फर्टिलाइजर का इतना बड़ा बोच उस तक हमने जाने रहे दिया सरकार ने अपने कंद्रे पर उसको उठा लिया आदेर सभापती जी हमने एमेसपी में भी रिकॉर्ड बढ़ोतरी की है इतना ही नहीं खरीद के भी रिकॉर्ड बनाए पहले एमेसपी की गोशना होती थी लेकिन किसानों से कुछ भी लिया नहीं जाता था बाते बताई जाती थी पहले की तुल्णा में अनेक गुना जादा खरीदी करकर के हमने किसानों को सामर्थवान बनाने का प्यास आदेर सभापती जी दस वर्सों में हमने कॉंगरेस सरकार के तुल्णा में धान और गेहुं किसानों तक भाई गुना अधिक पैसा पहुंचाया और हम आने वाले पांच साल सिर्फ इसी का इंक्रिमेंटल बृद्धी करके रुकना नहीं चाहते हैं हम नए ने छेत्रों को उन कठिनायों का ध्धन करके उसकी मुक्ती के लिए प्रयास कर रहे हैं और इसलिए आद्रणी खमापती जी अन्न भंधनारन का विश्व का सबसे बड़ा भियान उने हाथ लिया है और लाखों की ताइदान में विकेंद्री ती ववस्ता के तहट अन्न भंधनारनों की रचना करने की दिसा में काम चल पड़ा है फल और सब्जी एक ऐसा ख्षेत्र है हम चाहते हैं किसान उस तरब मुड़े और उसके बंदारन के लिए भी एक व्यापक इंफ्रास्रक्र की दिशा में हम काम कर रहे हैं आधर ये सभापती जी सबका साथ सबका विकास इस मूल मंत्र को लेकर के हमने देश सेवा की हमारी यात्रा को निरंतर विस्तार देने का प्यास किया है देश वाचियों को गरिमा प्रून जीवन देना ये हमारी प्रात्पित आ रही है आज़ाजी के बाद अनेग दसों को तक जिनको कभी पूछा नहीं गया आज मेरी सरकार उनको पूछती तो है उनको पूजती भी है हमारे दिव्यांग भाई भेनों के साथ हमने मिशन बोड में उनकी कठिनाईयों को समझ करके माइक्रो लेवल पर उसको एड्रेस करने का प्रयास किया है और व्यवस्ताएं विक्सित किरने का प्रयास किया है ताकि वे गरिमा पूर्ण जीवन जी सकें और कम से कम किसी का सहारा उनको लेना पड़े इस दिशा में हमने काम किया है हादरी सभापती की हमारे समाज में किसे ने किसी कारन बस एक उपेक्षित वर्गव यहने एक प्रकार चे समाज में बार बार हर्दूत होने वाला वर्ग वो ट्रांसजेंडर वर्ग है हमारी सरकार ने ट्रांसजेंडर साथियों के लिए कानून बनाने का काम किया है और जब पसिंग की दुनिया के लोग यह सुनते हैं तो उनको भी गर्व होता चाहिए भारत इतना प्रोग्रेसिव है भारत के तरफ बड़े गर्व की नजरे से देखा जाता है हमने उनको मुक्ष धहरा में लाने का प्रयाश शुक्त दिया है आपने देखा होगा पदमा एवोर्ड में भी ट्रांसजेंडर को अवसर देने में हमारी सरकार आगया है हमारे गुमत साथी हमारे बंजारा पविवार उनके लिए अलग कल्यान बॉर्ड बनाया है ताकि उनकी आवश्यक्ताओं को हम एड्रेस कर सके और उनको भी एक स्थाई सुरक्षित और संभावनाव वाला जीवन प्राप्त हो उस दिशा में हम काम कर रहे है आदर ये सभापती जी हम एक शब्द लगातार सुनते आए हैं पीवी टी जी पीवी टी जी पीवी टी जी हमारे जनजाती के समूर में यह सबसे पीषे रहा हुआ और आजहादी के इतने सालों के बाद भी जिन्यों ने उनको नीकर से देखा वो का पता चलता है कि कैसे हालत में जीते हैं उनकी तरफ किसी नहीं नहीं देखा हमने एक विशेश विवस्ता की है और पीएम जन्मन योजनाव के अतहत चोपीस हजार करोड यह समुदा बिखरा हुआ है चोटी संग्या में वोड की उनकी ताकत नहीं है और यहां देश की परंपराईजी इसकी वोड की ताकत है उसी की चिंटा करना लेकिन समाइद के ऐसे अति पिश्डे लोगों की कोई चिन्ता नहीं करता था, हमने वो चिन्ता की हैं क्योंकि हम भोट की राजनी की प्रीकर समय के अधरी सभापती जी, हमारे देश में पारंपारिक पारिवारिक कौशलया, भारत की विकास यातरा का और व्यवस्था का एक अंग रहा है जो हमारा विश्वकर्मा समूह है जिनके पास परंपरागतु से हुनर है और जो समायक के आवश्क्ताओं को पूरी करना है लेकिन उनकों कभी एड्रेस ने किया है हमने करीब करीब तेरा हजार करोड रुपेटी हो जना से विश्वकर्मा समुधाय को आधूरि आधर निस अबावती की गरीबों के नाम पर बैंकों का राष्ट्यकन तो क्यार दिया गया था लेकिन मेरे रहडी पट्री वालों को कभी बैंक के दरवाजे तक देखने की हिम्मत नहीं होती थी हाल अगती पहली बार देश में पीम स्वनीदी योजना के तहर रहडी पट चक्र से भार आ करके अपने परिश्णर से और इमांदारी से जो रेडी पत्री वालों को बैंकों से लोन मिले है वी लगा तार बैंक वाले भी खुश हैं लेने वाला भी खोश हैं और जो कल फुट्पात पर बैढ़ता है आज एछोटी दुकान दिशा में बनाने की दिश में काम कर रहा है और यही कारण है कि गरीब हो गलीद हो पीछड़े हो आदिवासी हो मैला हो उन्होंने हमारा भारी समर्थन किया है आदेने सर्हावती जी हम विमेन लेट डेवलप्मेंट की बात करते हैं दुनिया के प्रगतिशिल देशों के लिए भी विमेन डेवलप्मेंट तो बहुत स्वाभावी स्विकार करते हैं लेकिन विमेन लेट डेवलप्मेंट की बात करते हैं तो उनकी भी उत्साह में थोड़ी कमी ने जराती ऐसे समय भारत ने नारा नहीं निश्टा के साथ विम महिला ससक्विकर्ण का लाथ आज दिख रहा है फरक्षेत्र में दिख रहा है और भारत की विकास याता में वो कंट्यूबूट कर रहा है मैं आदेनिये सांसत सुधामूर्थी जी का अभार व्यक्त करता हूं कि कल उन्होंने चर्चा में महिलाओं के आरोग्य के विशे प रहा था और आप उन्होंने एक बात है ये भी बड़ी इमोशनल बताई थी कि मा अगर चली गई तो उसका कोई उपाई नहीं होता इर नहीं मिल सकती ये भी बड़ी भावात मक्ता था उन्हों बताया था विमेन हेल्थ सेनिटेशन वैलनेस पर हमने दस वर्सों में एक प् सभावते जी टॉइलेट हो सेनिटरी पैड्स हो गैस कनेक्शन हो प्रेग्नेंसे के दौरान वैक्शनेशन की व्यवस्ता हो और इसका फाइदा हमारे देश की माताओं बहनों को मिला है आधरी सभावते जी आरोग्य के साथ साथ महिलाएं आत्मनिर भर मनें उस दिशा में भी हम लगातार काम कर रहे हैं बीते वर्षव में हमने जो चार करोड घर बनाए है उस में से ज्यादातर घर हमने महिलाओं के नाम पर लिए बैंकों में खाते खुलने से मुद्रा और सुकन्या सम्रुद्धी जैसी योजना से आर्थिक फैसलोब हैं महिलाओं की भूमी का भी भड़ी है भागीदारी भी भड़ी है और एक प्रकार से वो परिवार में भी अब निर्णे प्रक्रिया का हिस्सा बढ़ने लगी है आदेने सभावती की विमें सेल्फ हेल्फ ग्रूप्स उससे जुड़ी दस करोड बहने उनका आत्मवास्वास तो बड़ा ही बड़ा है उनकी आई भी बड़ी है अभी तक एक करोड बहने जो यह सेल्फ हेल्फ गूप में काम करती है छोटा छोटा गाउं में करोबार करती हैं मिल करके करती है किसी गाउंवालों की भी नजर नहीं जाती है कि आज मैं बड़े गर्व से कह सकता हूं कि उन्हीं में से एक करोड बहने लगपती दीदी है और हम आने वाले समय में यह आंकणा तीन करोड बहनों को लगपती दिद्राजवानाने की दिशा में बढ़ा देए अधरी सभावती जी सरकार का प्रयास है कि हर नए सेक्टर को हमारी महिलाएं लीड करें को अगवाई करें वो दिशा में हम प्रयास कर रहे हैं नई टेक्नलोजी आती है लेकिन महिलाओं के नसीब बहुत बहुत आखिर में आती है हमारी कोशिश है कि नई टेक्नलोजी का पहला आउसर हमारी महिलाओं के हाथ लगे और बे इसको बढ़ाए और इसी के तहर नमो ड्राउन दीजी यह अभियान बहुत सफ़ता पुरवग आगे बढ़ा है और आज गाउं में पिसानों को बदद करने का टेक्नलोजी के मादम से काम गाउं की हमारी महिलाइ करी और मैं जब उन से बात कर रहा तो मुझे कह रही है अब करिमा पूर्ण बात उनके जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत बड़ी ताकत बन जाता है एक बहुत बड़ा ड्राइविंग फोर्स बन जाता है आधर्निय, सभापती जी, देश का दुर्भाग्य है, कैसे सम्वेदन सिल मामलों में भी राजनीती जब होती है, तब तेश माच्यों को विशेश का महलाओं को, अकल पर पीड़ा होती है, ये जो महलाओं के साथ होते हैं अत्याचार में, विपश्चा जो सिलेक्टिव रविया है, ये सिलेक्टिव रविया भावती चिंता जनद है, आदेने सभापती जी, मैं आपके मादम से देश को बताना चाहता हूँ, मैं किसी राज्य के खिलाप नहीं बोल रहा हूँ, नहीं मैं को राजनीती स्कोर करने के लिए बोल रहा हूँ, लेकिन कुछ समय पहले मैंने, बंगाल से आई कुछ तश्वीरों को सोशल मिडिया प पर पीटा जा रहा हूँ, वो बहन चीख रही है, लेकि महाँ खड़े हुए कोई उसकी मदद के लिए नहीं आ रहा है, वीडियो बनाने में लगे हुए है, और जो कतना संदेश खली में हुए, जिसकी तस्वीरे राउंटे खड़े करने वाली है, लेकिन बड़े-बड़े दिग्ज मैं सुन रहा हूँ कल से, इसके लिए पीड़ा उनके शब्दों में भी नहीं जलक रही है, इससे बड़ा सर्मिंद्गी का दुखत चित्र क्या हो सकता है, और जो अपने आपको बहुत बड़े प्रगतिसिल नारी नेता मांते हैं, वो भी मुँपे ताले लगा करके बैठ गये हैं, क्योंकि समन्द उनके राजलीतिक जिवन से जूड़े किसी दल से हैं, या उस राज्य से हैं, और इसलिए आप महिलाओं पर हो रही पीड़ा को चुप चाप हो जाएं, अधरिये सभापती जी, मैं समद्ना हूँ कि, जिस पकार से दिग्ज़ लोग भी ऐसी बातों को नजर अंदाज करते हैं, तब बेश्कों तो पीड़ा होती हैं, मारी माता और बहनों को जादा पीड़ा होती हैं, अधरिये सभापती जी, राजनीती इतनी सिलेक्टिव हो, और जहां उनकी राजनीती को अनुकुल नहीं होता है, तो उनको साप सुंग जाता है, ये बहुत चिंता का विशह हैं, अधरिये सभापती जी, भारत की जनता ने तीसरी बार, पूर्ण बहुमत की स्थीर सरकार चुनकर, देश में तो स्थीरता और निरंतरता को तो आदेश दिया ही है, लेकिन इस चुनाओं के नतीजों ने विश्व को आस्वस्त किया है, अधरिये सभापती जी, और इस नतीजों के कारांग, भारत बिश्व भर के निवश्व को के लिए, एक बहुत बड़ा आकर्षन का केंद्र बंद करके उबर रहा है, इप्स और बट्स का समय पुरा हो चुका, और भारत में विदेश का निवेश, भारत के नवजवानों के लिए, रोजगार के नए आवसाल ही आता है, भारत के युवाओं की टैलेंट को विश्व के मंच पर ले जाने का एक आवसाल बन जाता है, अधर्या शवारत के अधर्या शवारत के नए अधर्या अधर्या विजवा था। आपने मुझे भी एक मोका दिया है जो मेरे से पहले एक चेर्मन को ही मिला है कि वे प्रधान मंतरी जी को सुने तीसरी बार जब वो रास्टपती के अविभास में पर उतर दे रहे हैं और आप से इंस्पिरेशन लेकर आप देखिए टेबल के उपर हमने पुर्शों का वन थर्ड रिजर्वेशन कर दिया है वन रिपर प्राइम निस्टर आदे इस अभापती जी 22 वीक अर्थ वबस्ताओं में संतुलन जो चाहते हैं उनका भारत का यस विजय उनके लिए एक बहुत बड़ी नई आशा लेकर गया है आज विश्व पारदर्शिता पर बरोसा करती है और भारत उसके लिए एक बहुत इस्ट्रेश्ट फूमी के रुपे उभर रहा है अधरी जबाबते जी इस चुनाव नतीज़ों से तो केपिटल मार्केट है उसमें तो उचाल नजर आई रहा है लेकित दुनिया में भी बहुत बड़ा उमंग और आनंद का माहोल है लेकिन इस बीच हमारे कॉंग्रेस के लोग भी खुशी में मगन है मैं समझ नहीं पाता हूँ कि ये खुशी का कारण क्या है और इस पर कई सवाल है क्या ये खुशी हार की हैट्रिट पर है क्या ये खुशी नर्वस नैंटी के शिकार होने पर है क्या ये खुशी एक और असफल लौंच की है आदनिय सभापती जी मैं देख रहा था ये उत्साओं मुझ से खरजे की खरगे जी भी बड़े दजर आ रहे थे लेकिन साइद खरगे जी ने उनकी पार्टी की बड़ी सिवा की है क्योंकि जो ये पराजय का ठिक्रा जिन पर फुटना चाहिए था उनको उन्होंने बचा लिया और खुद दिवार बर के खड़े हो गए और कॉंग्रेस का रवया इसा रहा है कि जब जब ऐसी परिस्तिती आती है तो दलीद को पिछडे को ही ये मार जेलनी पड़ती है और वो परिवार बच निकल जाता है इसमें भी यही नज़रा रहा है इन दिनों आपने देखा होगा लोग सभा में स्पीकर के चुनाओ का मस्टला हुआ उसमें भी पराजय तो ताई चेहिए लेकिन आगे किसको किया एक दलीद को बड़ी चला रहे लिए खेल खेला हुआ उनको मालूँ था कि वो पराजय तो आगे किया राजपती उपराशपती पत के चुनाओ थे तो दो हैजार बाइस में उन्होंने उपराशपती पत के लिए सुशित कुमार सुन्दे जु को आगे किया उनको मरवा दिया दलीत मरे उनका को जाता नहीं है 2017 में हारता ही थी तो उन्होंने मिलाकुमार को लगा दिया पराजे हुआ हुआ उनको पराजे जहलना पड़ा कॉंग्रेस की SC, ST, OVC ये विरोधी मानसिकता है जिसके कारण ये पुर्वराश्पती स्री रामनाद कोवी जी का अपमान करते रहे इसी मानसिकते के खारण देश की पहली आदिवासी महला राश्पती को भी उन्होंने अपमानित करना विरोध करने में कोई कमी नहीं दिगी और एशे सब्दों का प्रोग्चे जो कोई नहीं कर सकता है आदनी सभापती जी ये संसत ये उच्छ सदन सार्थक वाद विवाद सववाद और इस मनो मन्थन में से अम्रत निकाल करके देश वाच्छो देने के लिए हैं ये देश का सबसे बड़ा मंच मना जाएगा लेकिन जब मैंने कई वरिष्ट निकाओं की बाते सुनी पिसले दो दिन में सिर्फ मुझे ही नहीं पुरे देश को निराशा हुई है यहां कहा गया कि ये देश के इत्कास का पहला चुनाओ था जिसका मुद्धा सम्मिधान की रक्षा था मैं जरा उन्हें याद कराना चाहता हूँ क्या अब भी एक फेक नेरेटिव चलाते रहोगे क्या क्या आप भूल गए 1977 का चुनाओ अख़वार बन थे रेडियो बन थे बोलना भी बन था और एकी मुद्धे पर देश वासियों ने वोट किया था लोग तंतर की पुनस थापना के लिए वोट किया था सम्मिधान की रक्षा के लिए फूरे भिश्व में इससे बिड़ा कुनित चुनाओ नहीं हुआ है और भारत के लोगों की रगों में लोग तंतर किस पकार से जीवित है वो नाइन्टी सेवन्टी सेवन के चुनाओ ने इत्रिफाश था लेकिन आप घुम्रा करें ओ देश को मैं मानता हूँ कि सम्मिधान की रक्षा का उस सबसे बड़ा चुनाओ था और उस समय देश की विवेक बुद्धि ने सम्मिधान के रक्षा के लिए उस समय सर्ता पर बैटे हुए लोगों वो खाड़ करके फैक दिया था और इस बार अगर सम्मिधान की रक्षा का चुनाओ था तो देश वाच्वों ने सम्मिधान की रक्षा के लिए हमें योग ये पाया है कि संविधान की रक्षा के लिए देश वात्चों को हम पर भरोसा है अगर संविधान की रक्षा को कोई कर सकता है तो यही लोग कर सकते हैं और देश वात्चों ने हमें जनादेश दिया है आदर ये सभावती जी जब खड़के ये सी बाते बोलते हैं तो जब पीड़ा दाइक लगता है क्योंकि इमर्जन्से के दोराओं संविधान पर जो जुल्म हुआ जो बुल्डोजर चलाया गया संविधान के उप़ा लोग तंत्र की धज्यां उड़ा दी गई तब उसी दल के महतोपुर्ण नेता के रुपेवूर के साक्षी है फिर भी सदन को गुमरहा कर रहे है आदनिय सभावते जी आपात काल को मैंने बहुत देकट से देखा है करोणों लोगों को कलपना भार की यातना है दी गई है उनका जीना मुश्किल कर दिया गया था और जो संसद के अंदर होता था वो तो रिकॉर्ड पर है भारत के सम्विधान की बाते करने वालों को मैं पूछता हूँ जब आपने लोग सभा को साथ साल चलाया था लोग सभा का कारकाल पांच साल है वो कौन सा सम्विधान था जिसको लेकर कि आपने साथ साल तक सत्ता की मौजली और लोगों उपर जुल्म करते रहे और आप सम्विधान हमेश चिकाते हो आदेनिय सभापती जी दस जनों आर्टिकल्स पर एने सम्विधान की आत्मा को छिन भी छिन करने का पाप इनी लोगों ने उस कालखन में किया था अड़तिसवां उनन्तालिसवां और बायालिसवा सम्विधान समसो दन और उस समसो दन मों एने मीनी कॉंस्टिटुशन की रुपे कहा जाता था यह सब क्या था आपके मुह में सम्विधान की रक्षा सब्द सोफा नहीं देता है यह पाप करकर का आप बैठे वी लोगों इमर्जन्सी में पिछली सरकार में दस साथ यह केमिनेट में जखड़ गेजी है क्या हुआ था प्रदान मंत्री सम्विधानिक पद है प्रदान मंत्री के पद के उपर एनेसी बैठ जाना यह कौन से सम्विधान में चलाए थे वेवस्ता किस सम्विधान में से बनाया था आप लोगों आपने देश के प्रदान मंत्री पद की घरीमा को चकना चूर कर दिया था और रिमोट पाइलोट बन करके आप उसके बाथे पर बैठ गए थे कौन सा सम्विधान आपको अनुमत्ती देता है हदर निये सभापते जी जराए बताए हमको वो कौन सा सम्विधान था है जो एक साउसत को केविनेक के निर्णे को सारवजरी गुरूप से फार देने का हक दे देता है कौन सा सम्विधान था किस हैस्यत पना गया था आदर ये सभापती जी हमारे देश में लिखित रुप में प्रोटोकॉल की व्यवस्ता है राजपती उप्राशपती प्रदानमंत्री स्पीकर सब कैसे कहा होते हैं कोई मुझे बताए कि सम्विधान की बर्यादाओं को तार तार करके प्रोटोकॉल में एक परिवार को कैसे दी जाती थी कौन सा सम्विधान था सम्विधानी पदों पर बैटे हुए लोगों बाद में एक परिवार के लोग पहले कौन सा सम्विधान की परियादा रखी जाते हैं और आज सम्विधान की बाते करते हैं सम्विधान लहराते हैं जय समिधान कहते हैं, अरे आप लोग तो इंडिया इजी इंडिरा इंडिरा इजी इंडिया के नारे लगा करके जिये हो, आपको समिधान की कोई आधर भाव कभी व्यक्त कर नहीं पाए हो. आधर निये सभावती जी मैं बहुत दंबिर्ता से कह रहा हूं, इस देश में कॉंग्रेस समिधान की सबसे बड़ी विरोती है, उसके जहन में आधर निये सभावती जी इस पूरी चर्चा के दरब्या है, उनको दोसो पांसो साथ की बाते करने का दो हक है, लेकिए इमर्देंची की बात देखे लिए तो कराना हो गया, तो आपके पाथ पुराने हो जाते तो खतम हो जाते हैं क्या है? हादने सभापती जी इस हाउस पर कोशिश की कई समिधान की बात करना लेकिन इमर्जन्सी को कभी भी आने नहीं देना ये चर्चा करने का उनलोग है लेकिन ये देश इनके साथ जो लोग बैटे है उसमें भी बहुत लोग है जो इमर्जन्सी के भुक्त भोगी रहे है जीकिन उनकी कुछ मजबूरिया होगी कि आज उनके साथ उन्होंने बैटना पसंद किया है मतलब अवसरवादिता का ये दूसरा नाम है समिधान के प्रति समरपन का भाव होता तो ऐसा नहीं करते है अधेरिया सभापती जी आपात का तरव एक राजनिति संकट नहीं था लोग तंत्र समिधान के साथ साथ ये भावत बड़ा मानिविय संकट भी था अनेक लोगों को टॉर्चर किया रहा था अनेक लोग जेल में मुर्ति को शनन हुए थे जैप्रकाद नाराण जी की स्थितिति खराब हुई कि भावर आकर के वो कभी ठीक नहीं हो पाए ये हाल उन्होंने कर दिया था और प्रतार्णा से राजनेता हो कि नहीं है आम आदमी को भी नहीं छोड़ा गया था सामान ने मादमी को भी और इनको इनका इतने सारे जुल्म उसमें इनके लोग भी थे अंदर उनके साथ भी ये जुल्म हुआ लेकिन आज भूल है अधिने सभापती जी वो दिन ऐसे थे कि जो कुछ लोग घर से निकले कभी घर लोट करके भापिस नहीं आये और पता तक नहीं चला उनका शरीर कहा गया यहां तक ही घटनाएं करती थे अधिने सभापती जी ये बहुत सी पार्टियां जो उनके साथ बैठी है वो अलपसंखकों के आवाज होने के जरा दावा करते हैं बड़े जाजा चिला करके बोलते हैं क्या कोई मुझफर नगर और तुकमान गेट वहाँ अलपसंखकों के साथ इमर्जनसे में क्या हुआ था जरा याद करने की हिम्मत करते हैं क्या बोलने की हिम्मत करते हैं क्या अधनिय सभाज पती जी और ये कॉंग्रेस को क्लीन चेट दे रहे हैं कैसे देश्व को बाप को नेगा ये शर्मनाख है कैसी ताना सही को भी आज सही कहने वाले लोग हाथ में सम्मिधान की प्रतले करके अपने काले कारणावों को छपाने की कोशिश कर रहे हैं अधनिय सभावती जी उस समय के कई अलग छोटे छोटे राजनितिक दल थे ये मरदिन्ची के खिलाब लड़ाए के मैदान में उत्रे तो दिरे जिरुना ने अपनी जमीन बनाई थी आज वो कॉंग्रेस का सहयोग कर रहे है और मैंने कल लोगसभा में कहा था अब कॉंग्रेस का परजीवी यूग शुरू हुआ है ये परजीवी कॉंग्रेस है जहाँ वो खुद अकेले लड़े वहाँ उनका स्ट्राइक रेट शरम जरग है और जहाँ किसी के सहारे किसी के कंदे पर बैठने का मोगा मिला वही पर से बच कर के आये है देश की जनता ने आज भी उनको स्विकार नहीं किया है वो किसी के आड में आये है ये कॉंग्रेस परजीवी है किसी और के कारण सहियोगी दलों के बोट खा करके वो जड़ा फली फुली ऐसा दिखता है और कॉंग्रेस का परजीवी होने का कारण उनके अपने कारणामों से है वो देश की जनता का विश्वाथ नहीं भी लिफता है वो जोर तोड़ करके बचले का रास्ता खोज रहे है जनता जनादन का विश्वाथ जितने के लिए इनके पास कुछ नहीं है इसलिए फेक नेरेटिव के द्वारा फेक विडियो के द्वारा देश को भमित करके गुम्रा करके अपने कारणामे करने के आदत है अधरने सभाब दीजी इस सदन में ये उच्चे सदन है यहाँ विकास के वीजन पर चर्था होना स्वाभाविक अपिक्षित है लेकिन ब्रस्टाचार के घंबीर आरोपव से गिरी लोग ये कॉंग्रेस वाले ब्रस्टाचारी बचाओ आंदोलंच चलाने लग रहे है बेशर्वी के साथ जुनको सजाएं मिली है ब्रस्टाचार में इनके साथ तस्वीरे निकाले में उको मजा आ रहा है पहले ये लोग हमको पूछते थे बाते तो बड़ी करते थे ब्रस्टाचारियों पर कारवाई क्यों नहीं होती है और जब ब्रस्टाचारी जेल जा रहे है तो हंगामा कर रहे है क्या आप लोगों को जेल क्या पहुंच बेज रहे हो अधरियने सभापती जी यहां चर्चा के दौरा केंदर की जाच एज़न्सियों पर आरोप लगाये गए है जाच एजन्सियों का ये सरकार दूरुप्यों कर रहे है ऐसा कहा गया है हाधरियने सभापती जी अब आप मुझे पताईए ब्रस्टाचार करे आप सराब गोटाला करे आप बच्चों के क्लास के बनाने में गोटाला करे आप पानी तक में गोटाला करे आप आपकी शिकायत करे कॉंग्रेस आपको कॉट में गसीड करके ले जाए कॉंग्रेस और अब कारवाई हो तो गाली दे मोधी को और अब आपस में जरा साथी बन गई है लोग और हिम्मत है तो सदन में खड़ो हो करके जवाब मांगो कॉंग्रेस पार्टी से मैं आप वारों से कहता हूँ कॉंग्रेस भी पताएं कि आपने प्रेस कॉंफरंस करके आपके गोटालों के इतने सारे सबूत देश के सामने रखे थे कॉंग्रेस ने प्रेस कॉंफरंस की थे इनी लोगों के खिलाप की थे अब ये पताएं कि ये जो उन्होंने सबूत प्रेस कांफरांस करके सारी फाहिले पताई थी, क्या वो सबूत सच्चे छे या जूठे थे, दोनों एक दुझरों को खोल कर रख देंगे, अधरी सबापती जी, मुझे विश्वांस है, ऐसी चुझों का जवाब देने कि उनके नरहिंबत नहीं है, अधरी सबापती जी, ये ऐसे लोग हैं, जिनका डबल स्टांडर्ड है, दोहरा रविया है, और मैं देश को बार बार ये बात याद दिलाना चाहता हूँ, ये कैसा दोगला पंचल रहा है, ये लोग दिल्ली में, एक मंच पर बैठ करके, जांच एजन्सियों पर आरोप लगाते हैं, बसाचारियों को बचाने के रिए रेलियां करते हैं, और केरला में, उनके सहजादे, उनी के केरल के एक मुख्यमंद्री जो उनके गड़बंदर के साथ ही है, उनको जैल भेजले की अपील करते हैं, और बारत दर्कार को कहते हैं कि इस मुख्यमंद्र को जैल भेज दो, दिल्ली में, ED, CBI की कारवाई उस पार हाय तोबा करते हैं, और बही लोग, उसी एजिंसी से, केरल के मुख्यमंद्र को जैल भेज रहें कि आपके अपने साहजादे, तब लोगों के मिन में सवाल होता है, कि इसमें भी दोगलापन, हदरी सभापती जी, 36 गड़ में, कॉंग्रेस सरकार के मुख्यमंद्री के साथ सराप गोटाला जुड़ा, यही आप पार्टी बाले चीख-चीख करके कहते थे, एड़ी सिब्याई को लगा दो, और इस मुख्यमंद्री को जैल में डाल दो, खुले आम कहते थे, और एड़ी ये काम करें, इसके लिए गुजारिश करते थे, उनको तब एड़ी बहुत पहरा लगता है, आदरी सभापती जी, ये आज जो लोग, जाच एजन्स्यों को बदराम कर रहे हैं, हला मता रहे हैं, मैं ज़रा उनकी याददास पर जोड़ ढलना चाहिए, मैं ऐसे उनको आगरे हैँ, जाच एजन्सियों का पहले दुरूप्यों कैसे होता था कैसे होता था कौन करता था मैं जरा बताना चाहता हूँ मैं कुछ बयान आपके सामने रखता हूँ यह पहला बयान है 2013 का बयान क्या है कॉंग्रेस से लड़ना आसान नहीं है जेल में डाल देगी CBI पीछे लगा देगी कॉंग्रेस CBI वह इनकम ट्रेस का भवय दिखा करके समर्थन लेती है यह स्टेट्मेंट किसका है यह बयान है स्वर्गिय मुलायम सिंग्जी का कॉंग्रेस एजन्सियों का कैसा दुरूप्यों करता है यह मुलायम सिंग्जी रेका आता है और यहां इस सदन के मानिय सदस्ट राम गोपाल जी को मैं जर पूछना चाहता हूं कि राम गोपाल जी क्या नेता जी कभी जूट बोलते थे क्या नेता जी तो सच बोलते थे आदेनी सभापती जी मैं राम गोपाल जी को यह भी का जर भतीजे को भी बताएं क्योंकि उनको भी याद दिलाए कि राज नीती में कदम रखते ही बतीजे पर सीबी आई का फंदा लगाने वाले कौन थे जर याद दिला दे उनको पता चलेगा आदेनी सभापती जी मैं एक और बयान परता हूँ यह भी साल दोहजार तेरा का है दक कॉंग्रेज हैड यूज दुसीबी आई तु स्ट्राइक पोलिटिकल बार्गेंज विद मैनी कॉंग्रेज ने राजनितिक फैट उठाने के लिए इस्टमाद किया उन्हें कॉम्रेड शिमान प्रकास कराज जुझे यह कहा हुआ है दोहजार तेरा में कहा है एक और महतोपन स्टेटमेंट में पड़ता हूँ और मैं याद दिलाना चाहत हूँ स्टेटमेंट क्या है कि सिबियाई पिंजने में बंद तोता है जो मालिक की आवाज में बोलता है यह किसी राजनितिक व्यक्ति का बयान नहीं है यह हमारे देश की सुप्रिम कौट ने यूपिये सरकार के समय कहा हुआ बयान है एजन्सियों का दुरुप्यों कौन करता था इसके जीते जाकते सभूत आज मौजूद है आदेने सभावती जी ब्रस्टाचार के विरुद्ध लड़ाई यह मेले ले चुनाव हारजित का तराजू नहीं है मैं चुनाव हारजित के लिए ब्रस्टाचार के लिए लड़ाई नहीं लट रहा हूँ यह मेरा मिशन है यह मेरा कन्विक्शन है और मैं मानता हूँ कि प्रस्टाचार एक ऐसी दिमक है जिसने देश को खोखला कर दिया है इस देश को प्रस्टाचार से मुक्ति दिलाने के लिए प्रस्टाचार के प्रति सर्वमान्य मानवी के मन में नफ्रत पादा करने के लिए मैं जी जान से जुटा हूँ और मैं इस पवित्र कारे मानता हूँ 2014 में जब हमारी सरकार बनी है तो हमने दो बड़ी बाते कही थे एक हमने कहा था मेरी सरकार गरीबों को समर्पीत है और दूसरा ब्रस्टाचार पर काले धन पर कड़ा पहार मेरी सरकार करेगी यह मैंने 2014 में सार्वजनिक रूप से कहा था है इसी धे कुले करके एक तरब गरीबों के कल्यान के लिए विश्व की सबसे बड़ी कल्यान योजना हम चला रहे हैं गरीब कल्यान योजना चला रहे हैं दूसरी तरब ब्रस्टाचार के विरुत नए कानून नई व्यवस्थाएं नए तंत्र हम विक्सित कर रहे हैं हमने ब्रस्टाचार निवारान अधियम 1988 उसमें संसोधन किया हमने काने धन के खिलाब एक नया कानून बनाया बेनामी संपत्य को लेकर हम नया कानून लेकर क्या है इन कानूनों से ब्रस्ट अधिकारियों पर भी कारवाई हो गई है लेकिन लीकेज हटाने के लिए हमने सकारातमत गुष्ट से जवर्मेंट में बढ़ाव लाया हमने डाइवेल बेनिफिट ट्रांसपर पर बल दिया हमने डिजिटल टेक्नोलोजी का भरपूर उप्योग किया है और तभी आज हर लाभारती तक उसके हक का फाइदा तुरंट सीधा पहुंच रहा है एक नए पैसे का लिकेज नहीं होता है और जब सामाने नागरीक को यह ववस्ताइ मिलती है तब उसका लोकतंतर बे भरोजा बढ़ता है उसको सरकार में अपनापन महसूस होता है और जब अपनापन महसूस होता ने तब तीसरी बार बैठने का मोका मिलता है आदेडे सभापती जी मैं नी संकोज गुरप से कहना चाहता हूँ लाग लग पेट नहीं रखता हूँ और मैं देश वाध्शिओं को भी कहना चाहता हूँ कि मैंने एजन्सियों को ब्रश्टाचार और ब्रश्टाचारियों पर कड़ोस से कठोर कारेवाई करने के लिफ खूली छूप दे के रखी है सरकार कहीं पर भी टांग नी अड़ाएगी हाँ वो इमानदारी से काम करे इमानदारी के लिए काम करे ये मेरी सुचना है और आगे अभावती जी मैं फिर देश्वासों को कहना चाहता हूँ कोई भी प्रश्टाचारी कानुन से बच करके नहीं निकलेगा ये मोदी की गार्ष्टी है अधनिय सभापती जी रासपती जी ने अपने संभुधन में पेपर लीक को एक बड़ी समस्या बताया है मेरी अपेक्षा थी कि सारे दल दलियर राजनीती से उपर उठकर इस पर अपनी बात रखते हैं लेकिन दुर्भाग्य से इतना संभेदंसिल महत्पपूर मुद्दा भी मेरे देश के नव जमानों के भविश्य के साथ जुड़ा मुद्दा भी इन्होंने राजनीती के भेंट चड़ा दिया इससे बड़ा दुर्भागी क्या हो सकते हैं मैं देश के नव जमानों को आस्वस्त करता हूँ कि आपको दोखा देने वालों को यह सरकार छोड़ने वाली नहीं मेरे देश के नव जमानों के भविश्य के बाद खिलवार करने वालों को सक्त से सक्त सजा मिलें इसके लिए एक के बाद एक एक्षन लिए जा रहे हैं साउसद में इन गड़बडियों के खलाब सक्त कानून भी हमने बनाया है हम पूरी सिस्टिम को मजबूती दे रहे हैं यह भविष में मेरे देश के नवजवानों को आशन का भरिश्टिती में भी रहना न पड़े पुरे विश्वास के साथ अपने सामर्थों को प्रदर्शित करें और अपने हक का प्राप्त करें इस बात को लेकर करके हम काम कर रहे हैं आधरिये सभापती जी यहां कोछ आरोप लगाने की फैशन है लेकिन कोछ आरोप ऐसा है उसके जवाब गतनाई खुद दे देती है और पत्तेक्स को प्रमार्ण की कोछ जरूरत नहीं होती है जम्मु कश्मीर में हाल में हुए लोगसमाज चुनाव में मतदान के जहां करे हैं वो पिछले चार दसक के रकॉर्ड को तोड़ लेकिया और इसको सिरफ कोई घर से गया बटन दबा के आया इतना नहीं है भारत के संविधान को स्विक्रुती देते हैं भारत के लोगनंत्र को स्विक्रुती देते हैं भारत के इलेक्षन कमिक्षन को स्विक्रुती देते हैं यह बहुत बड़ी सक्ते हैं आदेली जभापति देश्वासी जिस पल की प्रतिछा करते थे वो आज इतनी सहज सरवता आगे सामने दिख रही है अगरे सबाब। वित्य अनेक दिशकों में बंद, हर्ताल, आतंग की धमकियां, इदर उदर बंधमाके की कोशिशें एक प्रकार थे, लोग तंत्र पर ग्राण बनी हुई थे। आज इस बार लोगों ने समिधान पर अतूर्ट विश्वास रखते हुए अपने भाग्य का फैसला लिया है। मैं जम्मु कश्मीर के मद्दाताओं को विशेश सुर्च से बदाई देता हूँ। आज़री सभापती के जम्मु कश्मीर में आतंग मात से हमारी लडाई एक प्रकार चे अंतीम दौर में है। आतंग के बचे हुए डेटवर्क को भी हम सक्ती से नेश्ट नाबूत करने के लिए पुरी व्युहरचा के साथ आगे बढ़ रहे हैं। बीते दस वर्सों में पहले की तुलना में आतंग की घटनाओं में बहुत गिरावट आई है। अब पत्थरबाजी की खबरे भी चायद ही किसी कौने में कात्मार आजाए तो आजाए। अब जम्मु कश्मीर में आतंक और अलगाओ खत्म हो रहा है। और इस लगाई में जम्मु कश्मीर के नागरीक हमारी मदद कर रहे हैं, नेत्रुत्व कर रहें। यह सबसे जड़ा विश्वात पदा करने वरी बाद है। आज बहाँ टुरियम नए रेकॉर्ड बना रहा है। निवेश बढ़ रहा है। आज जो नौर्थ इसको लेकर सवार उठाते हैं। उन्होंने नौर्थ इसको अपने हाल पर छोड़ के रखा था। क्योंकि उनकी जो चुनावी हिसाथ किताब होता है। नौर्थ इसके इतनी ही लोगसभागी सीटे हैं। क्या उससे राजनीती में फर्क पड़ता है। कभी कोई परवाई नहीं किया। उसे उनके नसीब पर छोड़ दिया था। हम ने हम नौर्थ इसको अदेश के विकास का एक ससत इंजिन बनाने की और नाकत से लगे रहे। नौर्थ इस्ट पुर्वी एशा के साथ ट्रेड, टूरिजम और कल्ट्रल कनेक्टिविटी उसका गेटवे बन रहा है। और ये जो कहते हैं ना 21 सथी भारत की सथी उसमें ये इनिशिएटीव बहुत बड़ा रोल प्ले करने वादा है। यह हमें स्थिकार करना हुआ है। आदरणिय सभापती जी हमने नौर्थ इसमें गत पांच बरस में जो काम किया है। और अगर पुराने कॉंग्रेस के हिसाब से जाद उसको अगर तुलना कर दी जाए। हमने जितना काम पांच साल में किया है। इतना अगर उनको करना होता ना तो कम से कम 20 साल लग जाते एक फिड़ी और चली जाती है। हमने इतना तेजी से काम किया है। आज नौर्ट इसकी कनेक्टिविटी है। उसकी विकास का मुभूत आधा है। उसको हमने प्रात्विक्ता दी है। और आज भुद्काल के सारे इंफ्रात्रेक्टर से कई गिरां आगे हम लिकल चुके हैं। और हमने उसको करके दिखाए है। आज ने सभाप्रती है। नौर्ट इस्ट में साई शांती के लिए दस वर्षों में अनेक प्रयास किये गए। और निरंतर प्रयास किये गए। बिना रुके बिना ठके हर एक को विश्वास में लेते हुए में प्रयास किये गए। और उसकी चर्चा कम हुई है देश में लेकिन परणाम भहुती आशा प्यादा करने वाले निकले हैं। और उसके लिए जो सिवाओं में किसी को उदर जाना है किसी को यहां आना है कहीं देखा यहां बनाने कहीं देखा भाँ वो सारे काम कर चुके हैं। चुरौती देते थे हर काउंटर ग्रूप को चुरौती देते थे खुन खराबा होता रहता था। आज उनको साथ ले करके स्थाइश समझोते हो रहे हैं। सस्तर सरंडर हो रहे हैं। जो गंबीर गुणाओं के अंदर हैं वो जेल जाने के लिए तयार हो रहे हैं। अदालत को फेस करने के लिए तयार हो रहे हैं। न्यायत तंत्र के प्रती भरोसा बढ़ना, सम्मिधान के प्रती भरोसा बढ़ना, भारत के लोकतंत्र के प्रती भरोसा बढ़ना, भारत के गवर्मेंट की रथना पे भरोसा करना, यह इसमें से अनुभव होता है और आज हो रहा है। आदने सबाबती जी मणिपूर के सबंद मैंने पीछले सत्र में विस्तार से बाद कही थी लेकिर आज मैं फिर से एक बाद दोहराना चाहता हूँ मणिपूर की स्थिती सामाने करने के लिए सरकार निरंतर प्रयासरफ है वहाँ जो कुछ भी घटना है घटी ग्यारा हजार से जादा एफ आई आर की गई है मणिपूर छोता सा नाज्य है ग्यारा हजार एफ आई आर की गई है पांच सो से जादा लोग एरेस्ट हुए है हादर ये सभापते जी इस बात को भी हमें स्विकार करना होगा कि मणिपूर में लगाता हिंसा की घटनाए कम होती जा रही है इसका मड़लब सांती का आशा रखना सांती पे फरोसा करना संभव हो रहा है आज मणिपूर के अधिकांस हिस्तों में आम दिनों की तरह स्कूल चल रहे हैं कॉलेज चल रहे हैं दप्तर और दूसरे सहुस्तान खूले रहे हैं अधैने सभापती जी मणिपूर में भी जैसे देश के अन्य भागों में परिछाएं हुई वहाँ भी परिछाएं हुई है और बच्चों का अपनी विकांस यातरा जारी रखी है अधैने सभापती केंद्रों और राजसरकार सभी से बात्तित करके शांती के लिए से अहार्द रास्ता खोलने के लिए लगातार प्रयास कर रही है छोटे छोटे इकाहियों से को जोड़ करके इन ताने बाने को गुंधना एक बहुत बड़ा काम है और शांती पुन तरीके से हो रहा है बीते समय में पहले की सरकारों में ऐसां नहीं हुआ है ग्रह मंत्री स्वयम कई दिनों तक वहां रहे ग्रह राज मंत्री हपों तक महां रहे और बार बार महां जाकरके सम्भंदित लोकों को जोड़ने का प्यास करते रहे हाधर निय सभापती जी पॉलिटिकल लीडर्शिप तो है ही लेकिन सरकार के सभी परिष्ट अधिकारी जिसका इन काम से संबंध है वे लगातार वहाँ फिजिकल जाते हैं लगातार वहाँ संपर्ग में रहते हैं और समध्षा के समाधान के लिए हर प्रकार से प्रयासों को बल दिया जा रहा है आधर्णीय सभापती जी इस समय मनिपूर में बाढ़ का भी संकत चल रहा है और केंद्र सरकार राज सरकार से साथ मिल करके पूरा सहयोग कर रही है आज ही एंडियारेप की दो टीमें वहाँ पहुंची है रहने की प्राकुरती मुसिबत में भी केंद्र और राज मिल करके मनिपूर की शिंता कर रहे हैं आज़ने सभावती जी हम सभी को राजनीती से उपर उट करके वहां की स्थित्य को सामाने बनाने में सहयोग करना चाहिए यह हम सब का कर्तक व्याए आज़ने सभावती जी जो भी तत्व मनिपूर की आग में घी डालने की कोशिश कर रहे हैं मैं उच्छे आगाह करता हूं कि यह हरकते बंद करें एक समय आएगा मनिपूर ही उनको रिजेक्ट करने वाला है ऐसे लोगों को आज़ने सभावती जी जो लोग मनिपूर के इतिहास को जानते हैं मनिपूर की घटना क्रब को जानते हैं उनको पता है कि वहां का सामाजिक संगर्ष का एक लंबा इतिहास रहा है उस संगर्ष की मानसिक्ता की जड़े बहुत गहरी है इसको कोई नकार नहीं सकता है और कॉंग्रेस के लोगें न भुले कि मनिपूर में इनी कारणों से दस बार राष्टपति शासन लगाना पड़ा है इतने छोटे से राज में दस बार प्रसेडेंशल डूल लगाना पड़ा है राष्टपति शासन लगाना पड़ा है कुछ तो मुसिबते होगी और यह हमारे कारण में ने भी हुआ है लेकिन फिर भी राज रिती फायदा उठाने के लिए वहाँ पर चिस प्रकार के हरकते हो रही है और आधरिये सभापति जी मैं इस सदन में देश वास्चों तो बेपता रहा था हूँ 1993 में मनिपूर में ऐसे ही घटनाओं का करम चला था और इतना तिवर चला था इतना व्यापक चला था वो पांच साल लगातार चला था तो यह सारा इतिहास समझ करके हमें बहुत समझदारी के पूर्वक स्थीतियों को ठीक करने के लिए प्रयास करना है जो भी इसमें सहयोग देना चाहते है हरे का सहयोग भी हम लेना चाहते है लेकिन हम सामझने स्थीति को बरकरार रखने में शांती लाने में भरपूर प्यास कर रहे हैं आदेने सभापती जी इस मेरा सौभागे रहा है कि मैं प्रधान मंतरी प्रधान सेवक के रुप में हाँ आया उसके पहले लंबे अर्षे तक मुझे मुख मंतरी के रुप में सेवा करने का आउसर मिला था और इसके कारण मैं अनुभव से सिखाऊं कि फेडरलिजम का महत्मे क्या होता है और उसी में से कोपरिटिव फेडरलिजम और उसी में से कॉम्पिटिटिव कोपरिटिव फेडरलिजम इन विचारों को मैं बल देता आया हूँ और इसलिए जब G20 समीट हुई तो हम दिल्नी में कर सकते थे हम दिल्नी में बहुत बड़ा तामजाम के साथ मोधी की भावाई कर सकते थे हमने ऐसा नहीं किया हमने हर देश के हर राज्य के अंदर अलग-अलग कौने में G20 की महत्वपूर्ण कारेकम किये उस राज्य को बिश्व उस राज्य को जाने पहचाने उसके सामर्तों को जाने और उसकी विकास यात्रा के लिए खुज भी अपना नसी बज़वाई इस जिशा में हमने काम किया है क्योंकि हम जानते हैं कि फैटरलिजम के और रूप होते हैं आधने सभापती जी जब कोवीड के खिलाब हम लड़ाई रगते से जितनी बार मुख्यमंत्यों के साथ संबाद हुआ है शाहर हिंदुस्तान के आजहाजी के प्यास में इतने कम समय में इतनी बार नहीं हुआ हमने इस दिया आधनी सभापती जी ये सदन एक प्रकार से राज्यों से जुड़ा हुआ सदन है और इसलिए राज्यों के विकास के कुछ फोकस एरिया उसकी चर्चा इस सदन में करना मैं उच्चित मानता हूँ और मैं कुछ आग्रभ ये साजा करना चाहता हूँ आज हम एक एंशी स्थिती में हैं जहां हम अगली क्रांती का नेत्रुत्व कर रहे हैं इसलिए सेमी कंड़क्टर्स और एलेक्ट्रोनिक बेनिफेक्टिरिंग जैसे सेक्टर्स में हर राज्यों ने बड़ी प्राक्पिक्ता से साथ अपनी नीत्या बनानी चाहिए योजनों लेकर के आगे आना चाहिए और मैं चाहता हूँ कि राज्यों के बीच दिकास की स्पर्दा हो निवेश आकरशन करने वाली नीत्यों में स्पर्दा हो और वो भी गुड गवर्णन्स के माद्यम से हो स्पष्ट नीत्यों के माद्यम से हो मैं पक्का मानता हूँ कि आज जब विश्व भारत के दर्वाजे पर दस्तक दे रहा है तब हर राज्य के लिए उसर है और जब ये राज्यों से जुड़ा हुआ सदन है तो मैं आगरर करूँगा राज्यों से कि आप आगे आए और विकास की यात्रा में आप भी उसका फाइदा उठाईए रोजगार सुजन में राज्यों के भी इस परथा क्यों नहीं होनी चाहिए हरारे राज्य के उस निती के कान उस राज्य में नवजवानों को इतना रोजगार मिला तो दूसरा राज्य कहा है तुम्हारे निती में मैंने प्लस बन कर दिया तो मुझे ये फाइदा मिला रोजगार के लिए राज्यों के बीच परथा क्यों नहीं होनी चाहिए बहुत समझता हो कि ये देश के नवजवानों के भाग्यों को बदलने में बहुत काम आएगा आज नौर्थीश असम में सेमी कंडक्टर पर तेज गती से काम चल दा है और इससे असम नौर्थीश वहां के नवजवानों को बहुत भी फाइदा होने वाला है और साथ साथ देश को भी फाइदा होने वाला है और नौर्थीश की धर्थ को कि एक राज्य सरकार जब एग्रेसिवली जीतियों को लेकर के आती है तो उसका अधरिये सभावती जी यूएन ने 2023 को Year of Millets के रुपे गोशित किया था ये भारत की अपनी खुद की ताकत है Millets हमारे छोटे किशानों की ताकत है और जहां कम पानी है जहां सीचाई की सुविदाए नहीं वहाँ पर Millets जो की एक सुपर फूड है मैं मानता हूं कि राज्य इसके लिए आगे आए अपने अपने राज्य के इस सुपर फूड को Millets को लेकर के बैश्विक बजार में जाने की होज़ना बढ़ा है उसके करण दुनिया के हर टेबल पर हिंदुस्तान का Millets होगा डाइनिंग टेबल पर और हिंदुस्तान के किसान ये घर में दुनिया से कमाने का अफसर्थ प्रादा हो जाएगा खारत के किसान के लिए सबुर्थी के नए द्वार खुल सकते हैं मैं राज्यों से आगर करूँगा कि आप आईए अधनिया सभावती जी दुनिया के लिए Nutrition Market इसका सॉलूशन भी हमारे देश के मिलेट में ये सुपर फूर है और जहांपर Nutrition की जिनता है वहाँ पर हमारा मिलेट बहुत बड़ा कांप कर सकता है हमें ताहरोगे के दुरस्थी से भी वैश्विक मंच पर ले जाने के लिए हमारे राज्यों आगे आए अपने एक पहचान बनाए आदरे सर्हापती जी 21 फश्यदी में Ease of Living यह सामाने मानवी का हक है और मैं चाहता हूँ कि राज्य सरकार अपने यहां के नीती नीयम व्यवस्ताएं उस प्रकार से विक्सित करें ताकि सामाने नागरी को Ease of Living का आउसर मिले और इस सदन से राज्यों को अगर वो संदेश जाता है तो देश के लिए उप्योग्रों होगा आदिनिय सभापती जी का ब्रस्टाचार के खिलाब जो हमारी लडाई है उसको हमें कैस तरों पर नीचे ले जाना पड़ेगा और इसलिए चाहे पंचायत हो नगरपाली का हो महानगरपाली का हो तैसिल पंचायत हो जिला परिशत हो यह सारी कायों बे एक ही मिशन के साथ ब्रस्टाचार से मुक्ती का राज्य के बिड़ा उठाएंगे तो हम बहुत तेजी से देश के सामान ने मानवी को जो ब्रस्टाचार से जूजना पड़ता है उससे मुक्ती दिलास करें आधर्णिय सभापती जी समय की मांग है कि हमारे हाँ एफिसेंसी अब होती है चलती है का जमाना चला गया है 21 सदी में भारत को अगर भारत की सदी के रूप में आपको प्रस्थाबित करना है तो हमारे गवर्णन्स के मोडल में हमारे डिलिवरी के मोडल में हमारे निर्णे प्रक्रिया के मोडल में एफिसेंसी बहुत अनिवार है मैं आशा करता है कि सर्वीश की स्पीड बढ़ाने में निर्णेयों की स्पीड बढ़ाने में efficiency की दिशा में काम होगा और जब इस प्रकार से काम होते हैं तो transparency भी आती है Eps and birth भी नहीं रहते हैं और सामान ने मानवी के हकों की रख्षा भी होती है और ease of living इसका आहसास हर नागरी कर सकता है आदेनिय सभापती जी मेरा conviction और मैं मानता हूँ क्या आज समय की मांग है हमारे देश के नागरीकों के जीवन से सरकार की दखल जितनी कम हो उस दिशा में हमने प्रयास करना चाहिए रोज मरा की जिन्दिके में सरकार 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 अब हम उस दिशा में जा रहे हैं तब हाँ जिनको जिनके जीवन में सरकार की उप्योगी ता आवशकता है, उनके जीवन में सरकार का अभाव नहीं होना चाहिए. लेकिन जो अपने बल्बूते पर जीवन को आगे बढ़ाना चाहते हैं, सरकार का प्रभाव उनके रोकने का प्रयास न करें. और इसलिए सरकार की दखल जितनी कम हो बैसी समाज और सरकार की व्यवस्ताओं को विक्सित करने के लिए मैं राज्यों से आगह करता हूं कि आप आगे आएजिए हादर निये सभावत ही यह क्लाइमेट चेंज के कारफ प्राकृतिक आपदाओं की स्थिदी बढ़ती जा रही है और वो किसी को एक कौने में करने वाला काम नहीं होता है हमने सामोई रुपते मिलकर के काम करना होगा राज्यों ने अपने सामर्थ बढ़ाना होगा ताथि प्राकृतिक आपदाओं को हम पूरा पीने के पानी बेवक्ता वो भी उतना ही महतुत देना होगा सामाने मानु को आरोगे की सेवा वो भी उतना ही महतुत देना होगा और मैं मानता हूँ कि हमारे राज्यों में राजलितिक इच्छा सकते के साथ इन मुर्भूत कामों की दिशा में हमारे राज्य जुरूर जुडेंगे अधर्य सभापती जी ये दसक और ये सदी भारत की सदी है लेकिन घुदकाल हमें कहता है कि अवसर तो पहले भी आये थे लेकिन हम अपने ही कानों से अपने अवसरों को खोच चुके थे अब हमें अवसर खोने की गल्ती नहीं करनी है हमें अवसरों को ढूंडना है हमें अवसरों को जकडना है और अवसरों के सहारे हमें अपने समकल्पों को सिद्ध करना है कुछ दिशा में जाने का इस से बड़ा कोई समय नहीं हो सकता है जो समय आज भारत के पास है 140 करोज देश वास्चों के पास है विश्व के सबसे युवा, आदादी वारे देश के पास है और इसको है, जो देश हमारे साथ आजाग हुए थे, वो हमसे आगे निकल चुके है, बहुत तेजी से आगे निकल चुके है, हम नहीं महोच भाए है, हमें इस सित्वी को बदलना है और इस संकल्प को लेकर के हम ग कियें वियाचंब तेजी से एक विख्षित देश के रुपे भूबए हो गए हमें reader सको बुरा मानने की जरूत नहीं है और identifying सछली जाएगी एसे भैवित रहने कि व сдел शक्ता नहीं है जितनी भागीदारी बढ़ेगी जितने इंद्रेडे की शक्ति सामान ने मानुई के हाथ जाएगी बैसमता हूं हम भी भले हम साइद लेट हुए हो लिएक हम उस अकांग्छाव को पूर्ण करने पर उस गती को प्राप्त कर सकते हैं और हम अपने संकल्पों क सिद्धी कर सकते हैं हादनिय सभापती जी विक्सी भारत का मिशन है ये किसी व्यक्ति का मिशन नहीं है 140 करोर देश वाच्चों का है किसी एक सरकार का मिशन नहीं है देश की सभी सरकारी काईयों का मिशन है और हम एक सुत्र में एक संकल्प के साथ मिल करके चलेंगे तो हम इन सपनों को साकार घर पाएंगे, ऐसा हमारा पक्का विश्वास है, हदने सभापती जी, मैं विश्व मंच पर जाता हूँ, विश्व के अनेग लोगों से मिलता रहता हूँ, और मैं आज अनुभव कर रहा हूँ, कि पूरा विश्व निवेश के लिए तयार है, और भारत म की पहली पसंद है, हमारे राज्यों में निवेश आने बाद, उसका पहला द्वार तो राज्य ही होता है, अगर राज्य जीतना जादा इस अवसर को जुटाएंगे, मैं इसको मानता हूँ, उस राज्य का विविकास होगा, आधने सभापती जी, जिन जिन बातों को हमारे मानने सदस्वा ने उठाया था, उन सब को संकली रूत में जानकारी देने का माने प्रयास किया है, और आधनी राज्यों महोदाय जो अभीभाशन दिया, जो हमारे लिए दिशान दिर्देश दिये हैं, और देश के सामान ने मानवी के अंदर जो उन्होंने विश्वात प जो ने वाने को लाम देशा बहुत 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 जन्यवाद्ट